आज की वीडियो में हम आपको फ्री में सौपिंग करने की जानकारी देने वाले हैं कि कैसे आप फ्री में सौपिंग कर सकती हैं तो दोस्तो बहुत सारी कंपनिया पहले आपको ट्राइल के लिए फ्री में प्रूडेक्ट देती हैं और बाद में आपको बोलती हैं कि अगर आपको अच्छे लगें तो आप खरीच सकती हैं तो दोस्तो ऐसी ही एक application का link मैंने वीडियो के description में दिया है तो जैसी ही आप description के दिये हुए link पर click करेंगे तो आप सीधे play store में transfer हो जाओगे play store में आते ही आपको ये application दिखेगा smiting try sample product यानि कि ये application आपको trial के लिए पहले product देता है जिसकी rating 4.4 की है और 5 million से ज़्यादा लोग इसे use कर रही है ये company आपको पहले product free में देती है जब आप उन product को use कर लेते हो वो आपको अच्छे लगती है तो आप फिर इनकी application से वही product या दूसरे product पैसे दे के खरीच सकती है तो मैंने इसे install कर लिया है open पर हम click करेंगे sign up पर हमें click करना होगा उसके बाद तो यहाँ पर आपको sign up के नीचे continue का option दिखेगा आपको continue पर click करना होगा किस category के product आप खरीना चाहते है वो आपको select करना होगा और आपको sign up करना होगा यहाँ पर आप Facebook की मदश से sign up कर सकती है आप Google account की मदश से sign up कर सकती है या आप LinkedIn के account की मदश से भी sign up कर सकती है या manually sign up कर सकती है तो मैंने manually पर click किया है यहां पर सबसे पहले हमें अपना first name, last name और अपनी date of birth डाल के continue पर क्लिक करना होगा तो चलिए मैं ये सभी detail डाल देता हूँ और continue पर क्लिक कर देता हूँ उसके बाद हमें अपना gender select करना होगा कि हम male है या female और अपने area का pin कोड डाल के continue पर क्लिक करना होगा तो यह detail में मैं डाल देता हूँ यह detail डालने के बाद हमें continue पर जैसे ही click करेंगे उसके बाद हमारे सामने कुछ ऐसा interface आएगा आप यह देख सकती हैं यह application open हो चुका है अब मैं आपको इसका interface समझाता हूँ और कैसे यहाँ पर free में product order करोगे यह verify your account detail में आपको mobile number, email id डालनी होगी और refer code हमारी वीडियो के description में दिया है और इतना करने के बाद आपका account open हो जाएगा तो account open होने के बाद कुछ इस तरह का interface आपको दिखाय जाता है उपर trial का option दिया है और swap का दिया है एक बार में आप 5 product free में मगा सकती है तो वो भी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से वो आप order करोगे तो आप जैसे ही जैसे नीचे scroll करोगे तो आपको यहाँ पर product दिखाई जाएंगे तो आप यह देख सकती है कि यहाँ पर product पर click करोगे और यहाँ पर try now पर click करना होगा try now पर click करने के बाद आप इन product को trial के लिए लगा सकती है तो हम भी यही करती है तो हम जल्दी जल्दी यहाँ से product select कर लेते हैं try now पर click करेंगे तो यह product हमारी cart में add होते चले जाएंगे तो जो जो product आपको यहाँ पर पसंद आएं try now पर click करना है और वो product आपको add करनी है आपको यहाँ पर हजारों product मिल जाएंगे आपको यहाँ पर cosmetic से related product मिल जाएंगे fashion and beauty से related product मिल जाएंगे आपको जो जो product जिजिस company के product trial के लिए चाहिए उन उन company के product आप trial के लिए ले सकते हैं तो चलिए फटापट फटापट मैं जल्दी जल्दी select करता हूँ और try now try now पर click करके और इनको अपनी add कर लेता हूँ add करने के बाद क्या करेंगे किस तरीके से order करेंगे उसकी जानकारी हम आपको अभी देंगे तो try now पर जैसे ही click करेंगे वो add होते जाएंगे तो उसके बाद जब हमने इतने सारे product add कर लिए तो उसके बाद आप कैसे अपनी card से order लगाओगे वो मैं आपको बताता हूँ यह आप देख सकते हैं इसमें already बहुत सारे product नीचे दिये हुए हैं और यह मैं आपको बस demo के लिए दिखा रहा हूँ कि आप इनमें से कोई भी product free में मगा सकती हैं अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे already 5 product हो चुके हैं तो और product add करने के लिए यह बना कर रहा है sample के लिए बस 5 product आप ले सकती हैं यहाँ पर सभी तरह के product यहाँ पर दिये हुए हैं जिन्हें आप free में trial के लिए ले सकती हैं और उसके बाद आप किस तरीके से लोगें किस तरीके से order करोगें उसकी बात करती हैं तो नीचे card का option दिखता है उस पर हम click करती हैं तो हमने यहाँ पर बहुत सारे product आड़ कर दिये हैं आप यह देख सकती हैं यह बहुत सारे product है एक पूरी basket हमें free में भी दी जा रही है इतने product के अलाबा आप यह देख सकती हैं लगवग हमने 5 product पहले से add कर दिये हैं एक product इनकी तरफ से free दिये जा रहा है एक basket free दी जा रही है सामान रखी हुई तो इतना सामान हमें मिल रहा है जिसके बदले हमें 199 का payment करना पड़ेगा आप कहुगे कि यह 199 का payment क्यों करना है यह जैसे आप 199 का payment कर दोगे तो यह cashback आपको मिल जाएगा तो आप next order पर 199 का use कर सकती है दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा यह 199 में courier charge आपसे लिया जा रहा है और जो tax लग रही है बो लिये जा रहे है प्रोडेक्ट का charge नहीं लिया जा रहा अगर आप प्रोडेक्ट की cost को समालोगे तो लगबग 800-900 रुपए का सामान आपका हो जाता है अगर गूगल से इनकी rate को compare करोगे और आपको वस 199 का payment करना है यहां पर payment option आपको select करने है और proceed कर देना है और payment करते ही आपका यह order हो जाएगा और आपको बताना चाहूँगा कि यह 199 आपका cashback मिल जाता है next order पर आप इसे भी use कर सकते है यानि कि आपने जो 199 payment भी किया था वो product भी आपको द्वारा next order पर 199 रुपे यूज कर सकती है क्योंकि वो cashback के रुपे आपको मिल चुके होती है इसलिए यहां पर आपको यह product जो first order होता है वो आपको free में मिल जाता है यानि first order आपका free में हो जाता है यहां पर आपको payment option select करना होगा और उसके बाद आपको payment कर देना होगा जैसे आप 199 का payment करोगे आपका order successful लग जाएगा order लगने के बाद order section में आप जाओगे और अपना order देख सकती है यहां पर जो जो सामान आपने select किया है वो सामान दिखाये जाता है जो जो आपने order किया है तो यह था कि किस तरीके से smiting से आप order लगा सकती है किस तरीके से product trial के लिए ले सकती है यहां पर refer and earn का भी option है आप refer करके किसी दूसरे दोस्त को download करा के shopping कराते हो या free trial दिलाते हो तो आपको 200 credit मिलती है जिनका आप use कर सकती है shopping करते time तो 200 credit याने की 200 रुपई के बराबर होती है तो आप उन्हें redeem कर सकती है shopping कर सकती है उन 200 रुपई की जैसे जैसे जितने जितने friend आपके link के थूँ जोइन करेंगी उतनी ज़्यादा आपकी income होगी तो यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद